नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Rajnesh medical lectures में। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, खासकर उन लोगों के लिए जिनके शरीर में विटामिन्स की कमी है, न्यूट्रिशंस की कमी है और जिसकी वजह से उनके हाथ या पैर जो होते हैं, उनके तलवे होते हैं, कलाइयाँ होती हैं, उनमें बहुत ज़्यादा जलन रहती है, हाथ पैरों में झंझनाहट रहती है, सुइयाँ चुभने जैसा लगता है, पैर जो होते हैं वो सुन्न पड़ जाते हैं। तो ये सभी समस्याएं किन कारणों से होती हैं ये भी हम जानेंगे तथा इनमें क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे तीन बेस्ट दवाइयों के बारे में जिनका डॉक्टरों द्वारा इन सभी इंडिकेशंस में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं जो तलवों में जलन होती है वो किन कारणों से होने लगती है। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं कुछ कॉजेज़ हैं जो कि हमने यहाँ मेंशन किए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। सबसे पहला है न्यूरॉन डैमेज या नर्व डैमेज की जो समस्या हो जाती है, जिसमें क्या होता है कि जो हमारे नर्व के सेल्स होते हैं, न्यूरॉन्स होते हैं, वो टूट जाते हैं, जिनसे पेरीफेरल न्यूरोपैथी हो जाती है और न्यूरॉन को प्रॉपर जो ब्लड होता है उससे ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। तो ये एक अहम समस्या होती है जिसमें आपके देखा होगा पैरों में जलन होने लगती है, झंझनाहट होने लगती है तथा उनसे जो गर्माहट होती है वो निकलने लगती है। इसके अलावा अल्कोहलिक ड्रिंक यानी कि शराब ज़्यादा पीने पर ये समस्या हो जाती है। जो व्यक्ति अल्कोहल का ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो ये समस्या हो जाती है। उसके अलावा बॉडी में विटामिन डेफिशिएंसी की कमी हो जाने पर भी ये समस्या देखने को मिलती है। जिन व्यक्तियों के शरीर में जो विटामिन्स होते हैं वो डेफिशिएंस हो जाते हैं, क्योंकि खाना हम जो खाते हैं उसमें हमें प्रॉपर विटामिन्स नहीं मिल पाते हैं। इसके अलावा साथ ही साथ जो न्यूट्रिशंस होते हैं उनकी डेफिशिएंसी हो गई है तो भी ये समस्या होती है, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि हम बाहर का फास्ट फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं। आजकल की जो लाइफ स्टाइल है उसमें फास्ट फूड बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से हमें ना तो विटामिन्स मिल पाती है ना ही हमें न्यूट्रिशंस मिल पाते हैं उन खाने से, तो हमारे अंदर फिर इनकी डेफिशिएंसी हो जाती है, तो फिर ये समस्याएं देखने को मिलने लगती हैं। इसके अलावा किडनी डिजीज़, अगर किसी को किडनी से संबंधित कोई बीमारी है तो ये समस्या हो जाती है। इसके अलावा थायराइड हार्मोन्स का कम हो जाना यानी कि सेक्रेशन हो जाना, तो ये समस्या होती है। इसके अलावा डायबिटीज़ की जिन व्यक्तियों को समस्या होती है, जिसको हम बोलते हैं diabetic neuropathy, ये समस्या में सबसे ज़्यादा ये आपको पैरों में जलन की समस्या जो होती है वो देखने को मिलती है। फ्रेंड्स इसके अलावा इन्फ्लामेशन ऑफ लंग्स यानी कि फेफड़ों में अगर संक्रमण हो गया है तो भी एक रीजन बन सकता है। इसके अलावा inflammation of vessels, blood vessels जो होती हैं उनमें अगर कोई संक्रमण हो गया, इन्फेक्शन हो गया है। इसके अलावा मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस एक दिमागी संक्रमण होता है जो हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमारी नर्व होती हैं उन तक प्रॉपर संदेश नहीं पहुंच पाता है, तो ये समस्या हो जाती है। देन ये एच आई वी एड्स जो हो जाता है उसकी वजह से हमारी जो इम्यूनिटी होती है वो डाउन हो जाती है, तो उसकी वजह से भी हमें ये हाथ पैरों में जलन या तलवों में जलन की समस्या देखने को मिलती है। तो ये इतने सारे कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से आपको ये समस्या हो सकती है। अब आपको कौन सा कॉज है, आपको कौन सा कारण है, ये आपको पता करना होगा। फ्रेंड्स, इसके बाद बात करते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। तो सिम्टम्स नॉर्मल से हैं, आपकी बर्निंग सेंसेशन होगी, यानी कि आपके पैरों में जलन महसूस होगी, टिंगलिंग ऑफ सेंसेशन, पैरों में झंझनाहट महसूस होगी, पैर आपके सुन्न हो जाएंगे अगर आप कहीं ज़्यादा देर तक बैठते हैं एक ही जगह पर, आपको चलने फिरने में परेशानी होने लगेगी, पैरों में सुइयां चुभने जैसा लगेगा या चींटी काटने जैसा लगता है। इसके अलावा कभी-कभी यह लक्षण हाथ में भी यानी कि कलाइयों में भी दिखाई देते हैं। तो आपके हाथ या पैरों में कहीं भी ये समस्या आपको हो सकती है। चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं हम अब अपने इम्पोर्टेंट टॉपिक पर, जो कि हैं तीन बेस्ट मेडिसिन। उनमें से सबसे पहली मेडिसिन है जो कि है neurobion forte Tablet. दोस्तों ये इसका नाम होता है, आपने देखा होगा ये काफ़ी सस्ती Tablet है, आपको एक से डेढ़ रुपये में ये आपको Tablet मिल जाती है। और इसके अंदर जो कंपोजिशन है वो है विटामिन बी ट्वेल्व, यानी कि विटामिन बी ट्वेल्व है जो कि मिथाइलकोबालामिन जिसको हम बोलते हैं। इसके अलावा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स यानी B one, B two, B three, B six, B four, B seven, ये सारे विटामिन इसमें दिए गए हैं जो कि हमारी बॉडी को असेंशियल यानी कि ज़रूरी होते हैं। तो ये क्या काम करते हैं, यदि आपके न्यूरॉन कमज़ोर हो गए हैं, आपके सेल्स कमज़ोर हो गए हैं और आपकी बॉडी के अंदर विटामिन बी की डेफिशिएंसी हो गई है, तो ये उसको पूरा करके इन सभी कंडीशनों को ये ख़त्म कर देता है। इसकी जो डोजेज होती है दोस्तों वो होती है वन Tablet ओडी, यानी कि आपको ये Tablet दिन में सिर्फ एक बार इस्तेमाल करनी होती है। चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं अब हम सेकंड मेडिसिन के बारे में, जो कि है, आप देख सकते हैं mahagaba m 75, ये इसका नाम है। और इसके अंदर दो एक्टिव इंग्रेडिएंट दिए गए हैं जो कि है मिथाइल कोबालामिन, जो कि हमने आपको बताया विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, और प्रीगाबालिन पिचहत्तर एम जी इसमें दिया गया है। दोस्तों इसको बनाने वाली कंपनी है मैनकाइंड फार्मा और ये काफ़ी फेमस Tablet है। ये न्यूरोपैथिक दर्द का इलाज करती है, जो इसमें प्रीगाबालिन है ये नसों को मजबूत करके उनमें जो दर्द होता है उसको कम करने का काम करता है। इसके अलावा ये नर्व डैमेज जो हो जाती हैं उनको ठीक करता है। तलवों में जलन हो रही है या सुइयां चुभने जैसा लग रहा है या न्यूट्रिशंस की डेफिशिएंसी हो गई है, इम्यूनिटी आपकी लो हो गई है, तो इन समस्याओं को दूर करता है, जिससे आपके पैरों में जो जलन होती है वो नहीं होती है। और इसकी डोज की बात करें तो ये भी आपको एक Tablet दिन में एक बार शाम को सोते समय लेने की सलाह दी जाती है। तो ये दूसरी Tablet है। Then दोस्तों तीसरी Tablet जो कि है न्यूरोडे डी थ्री Tablet, ये आप देख सकते हैं, ये इसका नाम है और ये इसकी पैकेजिंग है। दोस्तों इसको डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है और इसके अंदर जो ड्रग ऑफ कंपोजिशन दिया गया वो है अल्फा लाइपोनिक एसिड 100 mg और इसमें कॉलीकैल्सीफेरॉल भी दिया गया है जो कि विटामिन डी थ्री होता है। और इसके अलावा इसमें मिथाइलकोबालामिन है, फॉलिक एसिड है और पायरिडॉक्सिन है। तो ये भी आपके अंदर जो विटामिन्स की डेफिशिएंसी है या न्यूट्रिशंस डेफिशिएंसी है, इन दोनों डेफिशिएंसियों को कवर करता है और आपके अंदर जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जैसा कि हमने बताया उसको पूरा करता है। आपके न्यूरोपैथी का दर्द है या नर्व डैमेज की समस्या है, डेफिशिएंसी हाथ पैरों में जलन है, झंझनाहट है, सुइयां चुभने जैसा है, तो ये भी इन समस्याओं में इस्तेमाल की जाती है। और दोस्तों इसकी भी जो डोज है वो है वन Tablet ओडी, यानी कि इसको भी आप दिन में एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।